Okay so hello everyone, अभी तक हम लोगों ने हेयर साइंस के बारे में पार्ट वन और पार्ट टू कंप्लीट कर चुके हैं। आज पार्ट थ्री लेकर आए हैं। जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूं कि हेयर्स के बारे में अगर आप लोग को नॉलेज चाहिए तो हेयर साइंस के बारे में पता रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो जो आज का टॉपिक है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे हेयर्स के Ph Level को डिसाइड करेगा। Ph Level यानी कि पावर ऑफ हाइड्रोजन, या फिर आप लोग पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन भी बोल सकते हो। हाइड्रोजन जैसे कि आप लोग को पता है कि हमारे हेयर्स में हाइड्रोजन यानी कि पानी की मात्रा बहुत ही ज्यादा होती है, और पानी की मात्रा ज्यादा होने से Ph Level भी आप लोग को पता रहना चाहिए कि आपके स्कैल्प का, आपके हेयर्स का Ph Level क्या है, हमारे हेयर्स ड्राई क्यों होते हैं, हमारे हेयर्स में ज्यादा ऑयली क्यों आता है और हमारे हेयर्स हेल्दी कैसे रहें। तो ये सारी चीजें आप लोग की डिसाइड करती है आप लोग का Ph Level. तो आज दोस्तों हम लोग बात करने वाले Ph Level के ऊपर। और Ph Level जैसे कि आप लोग को पता है कि जो हमारे कोटेक्स में जो हमारे बोन्स होते हैं, जैसे कि आप लोग को हमने पिछली बार बताया था कि जो सॉल्ट बोन्स होता है उसमें हमारा Ph Level डिसाइड करता है, जिससे कि हमारे हेयर्स का जो लेवल है वो चेंज होता है। यानी कि हमारे जो हेयर्स का जो क्लोज क्यूटिकल है, जो क्लोज होता है, जो ओपन होता है, वो सॉल्ट, हमारा जो सॉल्ट बोन्स है उसके ऊपर ही डिसाइड होता है। तो जैसे कि आप लोग को पता है कि तीन टाइप्स के जो हमारे बोन्स होते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन बोन्स या फिर सॉल्ट बोन्स, और तीसरा होता है हमारा डीसल्फाइड बोन्स। तो जो हाइड्रोजन बोन्स होता है वो पानी या फिर हीट की मात्रा से जब हम इसे पानी से गीला करते हैं या फिर हम लोग उसे हीट देते हैं तो वो हेयर्स के जो बोन्स है उसे वो चेंज करता है। बट जो सॉल्ट बोन्स है वो Ph Level के बाद ही हमारा चेंज होता है। और जो डीसल्फाइड बोन्स है वो हमारा जो हम प्रोडक्ट यूज करते हैं, जैसे कि रिलैक्सिंग वाले क्रीम, स्ट्रेटनिंग वाले क्रीम या फिर जो भी कलर्स वाले क्रीम, ये सब यूज करते हैं, तो जो बोन्स चेंज होते हैं वो डीसल्फाइड वाले बोन्स चेंज होते हैं। बट Ph Level वाला बोन्स होता है हमारा सॉल्ट बॉन्ड। तो सॉल्ट बॉन्ड हमारा Ph Level पे डिसाइड होता है। अगर आप लोग ने पार्ट टू नहीं देखा होगा तो आप लोग को ये पार्ट समझ में नहीं आएगा, तो पार्ट टू भी देखिए, पार्ट वन भी देखिए, क्योंकि हेयर साइंस का पूरा डिटेल में नॉलेज रहना चाहिए। अगर आप लोग इस फील्ड में हो तो पूरा डीप में रहिए, ताकि आप लोग डीप में रहोगे तो आप लोग को कोई भी कहीं से भी उठा के कोई भी क्वेश्चन करेगा, अगर आप लोग के क्लाइंट पूछ रहे या फिर कोई भी हेयर स्टाइलिस्ट आप लोग को पूछ रहा है तो आप लोग उसका जवाब दे पाओगे। तो दोस्तों आप लोग को हेयर साइंस उतना ही ज्यादा नॉलेज रहना चाहिए जितना कि आप लोग को हेयर स्टाइलिंग या फिर हेयर कट करते समय, हेयर कलरिंग करते समय नॉलेज है, तो उतना ही नॉलेज आप लोग को हेयर साइंस के बारे में रहना चाहिए। तो चलिए Ph Level के ऊपर पूरा डिटेल में बातें करेंगे और देखेंगे कि हमारे हेयर्स ड्राई क्यों हो जाते हैं, ऑयली क्यों हो जाते हैं और हम हमारे हेयर्स को हेल्दी रखने के लिए क्या कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं व्हाइट बोर्ड पर और देखते हैं पूरा डिटेल में हमारा हेयर्स Ph Level. तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो PH Scale, यानी कि ये हमारा पूरा Ph Level का स्केल है, इसे फुल फॉर्म में बोलते हैं पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। तो जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि हमारे बालों में हाइड्रोजन की मात्रा ज्यादा होती है, तो पूरा डिटेल में देखेंगे यहाँ पर स्केल को। अगर ये स्केल आप लोग को पूरा अच्छी तरीके से समझ में आ गया तो Ph Level समझ लीजिए आप लोग का पूरा क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आप लोग को क्लियर करूंगा कि जो हमारा जीरो से लेकर 14 नंबर तक आप लोग देख रहे हो, 0 टू 14 तक हमारा Ph Level होता है, जो हमारा हेयर्स का Ph Level होता है। और यहाँ पर आप लोग जो 7 देख रहे हो, वो 7 से लेकर आप लोग 14 तक जो देखेंगे वो होता है अल्कलाइन। अल्कलाइन यानी कि जब हमारे हेयर ड्राई, डैमेज या फिर फ्रीजी होते हैं, 7.1 से लेकर 14 तक जब जाते हैं हमारे हेयर्स तो अल्कलाइन होते हैं। लेकिन वहीं अगर 6.9 यहाँ देख रहे हो लिखा हुआ है, 6.9 टू 0 तक जो रहता है तो हमारे हेयर्स होते हैं एसिडिक। तो हमारे हेयर्स एसिडिक होना बहुत ही ज्यादा जरूरी क्यों है? क्योंकि हम जो फ्रूट्स खाते हैं वो फ्रूट्स में होता है एसिडिक की मात्रा ज्यादा होती है, इसीलिए बोला जाता है कि फ्रूट्स खाइए जिससे आप लोग हेल्दी रहोगे। तो अगर हेल्दी रहना है तो आप लोग को फ्रूट्स वगैरह खाना है। जंक फूड खाओगे, जैसे कि बाहर का अगर आप लोग खा रहे हो तो आप लोग के हेयर डैमेज होते हैं, स्किन डैमेज होता है, आप लोग का अंदर का जो भी पार्ट है वो भी प्रॉब्लम में आ जाता है, तो वो हो जाता है हमारा अल्कलाइन। मैं आप लोग को एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ कि वो अल्कलाइन की तरफ चला जाता है, यानी कि ड्राइनेस की तरफ चला जाता है। और अगर एसिडिक की तरफ आना है तो फ्रूट्स खाइए। उसी तरह हमारे हेयर्स में भी एसिडिक में बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं और बहुत सारे प्रोडक्ट अल्कलाइन में भी आते हैं। वो कौन कौन से प्रोडक्ट है वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा। तो फिलहाल यहाँ पर देखोगे कि आप लोग को अगर हेल्दी हेयर रखना है तो हमारा Ph Level क्या होना चाहिए। तो इस स्केल में देख सकते हो 0 टू 14 की स्केल में जो 7 नंबर है वो होता है न्यूट्रल, यानी कि न्यूट्रल में रहता है, ना अल्कलाइन में है ना ही एसिडिक में है। और 0 टू 6.9 जैसे कि मैंने बताया एसिडिक, और 7.1 टू 14 तक होता है अल्कलाइन। और आप लोग को यहाँ पे बता दूं कि हेल्दी हेयर्स हमारे किस तरह रहे। बहुत लोगों के हेयर्स देखे होंगे सॉफ्ट है, शाइनी है और बहुत ही ज्यादा एकदम अच्छा हेल्दी लुक दिख रहा है, तो वो कैसे? तो उनका जो Ph Level होता है हेल्दी हेयर्स के लिए वो होता है 4.5 टू 5.5। यहाँ पर देख सकते हो 4.5 टू 5.5 जो हमारा होता है वो हेल्दी हेयर्स होते हैं, जिनके हेयर सॉफ्ट होते हैं, शाइनी होते हैं और देखने में ऐसा लगता है कि इनके हेयर्स काफी अच्छे हैं, थिकनेस है, तो वो हेल्दी हेयर होते हैं। तो हमारे हेल्दी हेयर रखने के लिए हमारा Ph Level क्या होना चाहिए, 4.5 टू 5.5, ये हमारा Ph Level होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा हेल्दी हेयर होता है 4.5 टू 5.5। तो चलिए अब आप लोग यहाँ पर समझ गए हो कि एसिडिक और अल्कलाइन ये दोनों चीजें समझ गए हो। तो हमारा एसिडिक में क्या क्या होता है, अल्कलाइन में क्या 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 होता है हमारे हेयर्स के प्रोडक्ट में, वो अगर मैं आप लोग को बताऊं तो हमारा जो शैम्पू होता है वो हमारा शैम्पू क्या करता है, क्यूटिकल को ओपन करता है। तो क्यूटिकल को ओपन करने के बाद ही हम लोग कोई भी कलर, कोई भी प्रोडक्ट जो है स्ट्रेटनिंग वगैरह करने के लिए हम ओपन करने के बाद, क्यूटिकल ओपन करने के बाद उसमें हम लोग लगाएंगे तो रिजल्ट मिलेगा। तो क्यूटिकल ओपन करता है हमारा शैम्पू, तो शैम्पू हमारा आता है अल्कलाइन में। हमारा जो रिलैक्सिंग क्रीम यानी कि स्मूथनिंग क्रीम आता है वो भी हमारा आता है अल्कलाइन में। हमारा जो ब्लीच होता है, जो ब्लॉन्डर होता है, वो भी हमारा अल्कलाइन में आता है। हमारा जो कलर आते हैं वो कलर्स, वो, वो सारे चीजें हमारी अल्कलाइन में होती है, क्योंकि उससे हमारे हेयर्स होते हैं ड्राई, जैसे कि आप लोगों को पता है। तो जो भी 7.1 से लेकर 14 के स्केल में है तो वो हमारे हेयर्स को लेवल के स्केल पे लेके जाते हैं, यानी कि शैम्पू हमारे 7 टू 8 तक लेके जाते हैं, स्मूथनिंग क्रीम हमारा 11 से 12 के लेवल तक लेके जाता है, ब्लीच यानी कि ब्लॉन्डर वो हमारे हेयर्स के स्केल को 11 से लेकर 14 तक के स्केल तक लेके जाते हैं। हमारा जो कलर है वो कलर हमारे हेयर्स के Ph Level के स्केल को 9 से लेकर 13 तक के बीच को लेके जाते हैं। अब बात करते हैं कि एसिडिक में क्या क्या आता है हमारे हेयर सैलून के रिलेटेड, हमारे हेयर सैलून के प्रोडक्ट में एसिडिक में क्या क्या आता है। तो एसिडिक में आता है हमारे सैलून प्रोडक्ट में कैरेटीन आता है, कैरेटीन जो कि 2 से लेकर 3 तक के बीच में रखता है। और हो गया हमारा कंडीशनर जो कि हमारा 3 लेवल के Ph Level को रखता है। हमारा हो गया सीरम जो कि हमारा Ph Level 5 तक रखता है। इसीलिए देखिए जब हम शैम्पू करते हैं तो हम बोलते हैं कि कंडीशनर करिए, मास्क यूज करिए, ताकि जो हमारा Ph Level है वो हमारा Ph Level एक हेल्दी हेयर की तरफ आ जाए। और फिर उसके बाद में सीरम लगाइए। सीरम लगाने से सीरम जैसे कि 5 नंबर तक हमारा Ph Level आता है, तो सीरम से हमारा Ph Level 5 नंबर तक आ जाता है, तो हमारे हेयर्स हेल्दी शाइनी हो जाते हैं। और एक बात और है कि अगर Ph Level एकदम कम भी हो तो भी अच्छी बात नहीं है, क्योंकि अगर आपका Ph Level 0 से लेकर 2 के बीच में है तो आप लोग देखोगे कि आप लोग की जो स्कैल्प है वो बहुत ही चिपचिपा सा हो जाता है, क्योंकि ऑयल बहुत ही ज्यादा छोड़ने लगता है, बहुत ही ज्यादा। और ज्यादा अगर 13 टू 14 होता है तो हमारे हेयर्स क्या हो जाते हैं, स्कैल्प क्या हो जाते हैं, पूरा ड्राई हो जाता है। हमारे Ph Level के स्केल में 0 टू 2 यानी कि ज्यादा कम भी ठीक नहीं है और 13 टू 14 ज्यादा भी ठीक नहीं है। तो ज्यादा अगर होगा तो अल्कलाइन ड्राइनेस की तरफ चला जाएगा, अगर ज्यादा ही कम होगा तो एकदम ऑयली की तरफ हो जाएगा, यानी कि हमारा स्कैल्प पूरा चिपचिपा हो जाएगा। हेयर्स को हेल्दी रखना है तो हमारा Ph Level 4.5 टू 5.5 तक ही रहे तो बेस्ट है। अगर न्यूट्रल रखना है तो सेवन, सेवन जैसे कि आप लोगों को पता है कि न्यूट्रल होता है, मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया। तो, तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि Ph Level का जो स्केल है उस स्केल में कौन कौन सा कौन से नंबर्स पे आते हैं, Ph Level के कौन से नंबर के स्केल पे आते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जो 0 नंबर है वहां पर आता है बैटरी। बैटरी जैसे कि हमारा 0 नंबर के Ph Level के स्केल पे आता है। Then उसके बाद में फर्स्ट नंबर पे हमारा आता है स्टमक। स्टमक जैसे कि हमारे जो पेट में जो एसिडिक होता है, जो हमारे खाने को पचन करता है, वो होता है हमारा 1 नंबर। उसके बाद में देन 2 नंबर हमारा लेमन, जो नींबू होता है वो हमारा, जैसे कि हमें बोलते हैं कि डैंड्रफ हो गया है तो डैंड्रफ के लिए हम लोग यूज करते हैं लेमन। तो लेमन हमारा जो अल्कलाइन की तरफ जब जाता है, यानी कि 7.1 से 14 के बीच में जाता है, तब हमें डैंड्रफ होना स्टार्ट होता है। तो डैंड्रफ होने का यही कारण है कि हमारा जो हेयर्स, हमारा जो स्कैल्प है वो अल्कलाइन की तरफ चला गया है हमारा Ph Level, इसीलिए हमें डैंड्रफ होता है। तो अब यहाँ पर थर्ड नंबर देख सकते हो, थर्ड नंबर हमारा आता है विनेगर जो रहता है वो हमारा थर्ड नंबर Ph Level के स्कैल्प में आता है। फोर्थ नंबर पे हमारा यहाँ आता है टमाटो। टमाटो आप लोग को पता है जो हम लोग खाते हैं वो, इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि कुछ अच्छा चीज खाओ, हेल्दी चीज खाओ, जिससे कि आप लोग का हेयर, आप लोग का स्कैल्प हेल्दी रहेगा। Then उसके बाद में फिफ्थ नंबर पे हमारा यहाँ पर आता है कॉफी।
बाद में बाद में सिक्स नंबर पे यहाँ पर आता है मिल्क। मिल्क में भी काफी अच्छा Ph Level का स्केल होता है जो हमारे हेयर्स को एसिडिक रखता है, हमारे स्कैल्प को एसिडिक रखता है, हमारे स्किन को एसिडिक रखता है। Then हमारा सेवन नंबर, सेवन नंबर होता है जो कि न्यूट्रल, और न्यूट्रल में हमारा आता है वाटर। जैसे कि आप लोग को पता है कि जो पानी, अब पानी भी आप लोग का कोई बोरिंग का पानी यूज करता है, कोई नल का पानी यूज करता है, उससे भी Ph Level डिसाइड करता है। तो आप लोग ने देखा होगा जो बोरिंग के पानी होते हैं उससे जब हम लोग हमारे हेयर धोते हैं तो बहुत ज्यादा ड्राई हो जाते हैं, तो वो अल्कलाइन में आता है। और जो नॉर्मल पीने का पानी है उससे जब हम हेयर को वॉश करते हैं तो वो हमारे हेयर्स एक न्यूट्रल रहते हैं, नॉर्मल रहते हैं। इसीलिए हमने हमारे वाटर को न्यूट्रल यानी कि सेवन नंबर पर रखा है। Then उसके बाद में यहाँ पे एट नंबर पर आता है हमारा ब्लड। हमारा ब्लड का जो Ph Level होता है वो एट नंबर के Ph Level के स्केल पे आता है। Then होता है हमारा बेकिंग सोडा, वो नाइन नंबर के Ph Level के स्केल पे होता है, यानी कि बहुत ही ज्यादा ड्राई। Then उसके बाद में यहाँ पर आता है स्टमक टैबलेट्स जो हम लोग यूज करते हैं। फिर उसके बाद में इलेवन नंबर पे आता है हमारा अमोनिया। अब अमोनिया किस किस चीजों में होता है, जैसे कि हमारा रिलैक्सर क्रीम में होता है जो हम स्मूथनिंग के लिए यूज करते हैं। उसके बाद में जो भी ज्यादा अमोनिया वाले प्रोडक्ट है उन सब चीजों में हमारा इलेवन नंबर का Ph Level के स्कैल्प में आता है, जो कि हमारे बालों के डीसल्फाइड बॉन्ड को ब्रेक करता है, जिससे कि हमारे बोन्स ब्रेक होते हैं और परमानेंट वाला कोई भी लुक दिया जाता है, लेकिन उसके पहले हेयर्स हमारे ड्राई होते हैं। तो अल्कलाइन होते हैं, अल्कलाइन होने के लिए अमोनिया यूज करना पड़ता है। तो अमोनिया जिन जिन चीजों में आता है वो ग्यारह नंबर के Ph Level के हिसाब से Ph Level के स्कैल्प में आता है। Then उसके बाद में होता है हमारा बारह नंबर का, आप लोग देख सकते हो सोप। सोप यानी कि साबुन जो हम लोग यूज करते हैं, उससे भी हमारे स्किन जो है उसका Ph Level हो जाता है ट्वेल्व नंबर। उसके बाद में आता है हमारा थर्टीन नंबर का ब्लीच। और ब्लीच जैसे कि प्रीलाइटनर आप लोग को पता है हम लोग यूज करते हैं, या फिर कोई और चीज का ब्लीच, उससे भी हमारा जो Ph Level होता है हेयर्स का वो थर्टीन नंबर तक आ जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा हेयर को ड्राई कर देता है। Then उसको ड्राइनेस को हटाने के लिए फिर हम क्या यूज करते हैं, कंडीशनर यूज करते हैं, मास्क यूज कर सकते हैं, सीरम यूज करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि हमारा Ph Level थर्टीन चला जाता है इसीलिए। Then उसके बाद में फोर्टीन हमारा नंबर आता है ड्रेनिंग क्लींजर। ड्रेनिंग क्लींजर यानी कि जो हम लोग हमारा वॉश बेसिन साफ करने के लिए यूज करते हैं जो लिक्विड, उसे बोलते हैं, तो वो हमारा फोर्टीन लेवल तक के Ph Level के स्कैल्प में आता है। तो I hope कि आप लोगों को पूरा डिटेल में पता चल गया होगा Ph Level का स्केल, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन यानी कि Ph Level का पूरा Ph Level का हमने स्केल यहाँ पर अच्छी तरीके से डिटेल में बताया है, आप लोग अच्छी तरीके से देखिए। डैंड्रफ का कारण यही होता है, अल्कलाइन की तरफ जब हमारे हेयर्स चले जाते हैं तब, और ऑयली और चिपचिपा हेयर्स होने का कारण यह होता है कि हमारे जो Ph Level का स्केल एकदम कम हो जाता है तब। इसीलिए ना आप लोग को कम रखना है, ना ज्यादा रखना है, ना ही न्यूट्रल में रखना है, आप लोग को रखना है 4.5 टू 5.5। फिर से एक बार मैं आप लोग को क्लियर कर दे रहा हूं। और 6.9 से 0 तक हमारा होता है एसिडिक, यानी कि ठीक है, हेल्दी है, और 7.1 टू 14 तक होता है हमारा अल्कलाइन, जो कि हमारे हेयर्स को ड्राई करता है, हमारे स्कैल्प को ड्राई रखता है। तो ये Ph level का स्केल आप लोग अच्छी तरीके से समझ लीजिए, फिर से एक या दो बार वीडियोस देखिए, पूरा डिटेल में पता चल जाएगा। ये पार्ट थ्री आप लोग को बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे कलर का पूरा नॉलेज स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों Ph level यानी कि पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, ये पूरा डिटेल में मैंने आप लोग को बताया। I hope कि पूरा अच्छी तरीके से आप लोग को Ph level का स्केल पता चल गया होगा। इसके बाद हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं पार्ट फोर, जो कि कलर का नॉलेज आएगा। तो आप लोग को जैसे कि मालूम है कि ये सारी चीजें पता रहनी चाहिए, उसके बाद ही आप लोग के कलर के नॉलेज अच्छी तरीके से समझ में आएगा। तो ये पूरा आप लोग एक बार, दो बार, तीन बार अच्छे से देखना अगर समझ में नहीं आए तो, क्योंकि इसके बिना आप लोग अच्छी तरीके से कलर के बारे में डीप नॉलेज नहीं ले पाओगे। तो चलिए, अगर पहली बार विजिट किए हो तो जरूर से वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि दोस्तों काफी समय लगता है वीडियो बनाने में। इसी तरह आप लोग के लिए नए नए वीडियो आते रहेंगे। स्क्रीन पे जो भी वीडियोज आ रहे हैं वो देखिए, अपना नॉलेज बढ़ाइए। Instagram पर अभी तक फॉलो नहीं किए तो फॉलो कर लेना, उस पर भी बहुत ज्यादा शॉर्ट्स वीडियोस आते रहते हैं जिससे कि आप लोग को नॉलेज मिलता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर।